नमस्कार, मेरा नाम है मान, INBCN news में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज बात करेंगे शहर के उस गली के बारे में, उस मोहल्ले के बारे में, उस एरिया के बारे में जिसे हम सब बदनाम गली के नाम से जानते हैं। वो बदनाम गली जहां शहर के लोग अपनी शारीरिक भूख मिटाने के लिए आते हैं और बदनाम सिर्फ वो औरतें होती है जो वहां पर काम करती है, वो लोग नहीं होते हैं जो अपनी शारीरिक भूख मिटाते हैं। ये बहुत बड़ा सवाल है, लेकिन पिछले एक महीने से वो बदनाम गली जिसे हम गंगा जमुना के नाम से जानते हैं वो पूरी तरह बंद है। ये सवाल हम सब के बीच है कि वो क्यों बंद है, क्या चाहता है ये प्रशासन। जब हमने वहां पर अपने रिपोर्टर क्षितिजा को भेजा तो उन्होंने उनके बारे में जानने की कोशिश की कि वो पिछले एक महीने से कैसे गुजारा कर रहे हैं, पिछले एक महीने से वो किन किन चीज़ों का और किन किन परेशानियों का सामना कर रहे हैं। उन्होंने ये बात खुल के हमारे सामने रखी। फिलहाल पिछले एक महीने से जब से ये गंगा जमुना बंद हुआ है तब से वहां पर कोई रोशनी नहीं है, वहां हलचल सारी बंद हो चुकी है। एक महीने से वो लोग बहुत परेशानी में है, ना उनके पास कोई अनाज है, ना उनको अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए पैसे बचे हैं। ये बहुत बड़ा सवाल हम सबके सामने, प्रशासन के सामने और पुलिस वालों के सामने भी मौजूद है। अब ये प्रशासन क्या चाहता है ये तो बाद में ही पता चलेगा, लेकिन पहले जानते हैं कि गंगा जमुना की बस्ती का क्या हाल है।
मैं एक किडनी की हूँ और मुझे खर्चे के लिए पैसे लगते हैं।
जमुना बंद कर रही तो रोड में धंधा करेंगे।
यहाँ इज्जत से कमा के खा रहे, बाहर में तो साला कॉलेज के बहाना से कई जन धंधा कर रहे खा रहे।
एक आधी गिराक भी आ जाएंगे तो उसको भी इतना मारते हैं जिसके हद भी नहीं है।
आज एक महीना हो चुका है, हम लोग बहुत परेशान हैं।
सब माँ बहना भूखे प्यासे मरे, वो बोलता धंधा हो रहा है, यहाँ कहाँ के धंधा हो।
कुछ भी राशन भी नहीं है हमारे पास में, नहीं पैसा है। पुलिस लगी है, उनको देख के कोई नहीं आता, एक महीना हो चुका है।
हमारी ये विनती है कि ये डग्गा हटाया जाए, पुलिस हटाया जाए, यहाँ
पुलिस खड़ी है उनको हटाया जाए, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है हम लोगों को।
बस गंगा जमुना खोल दिया जाए बस।
nagpur शहर यूँ तो कई नामों से पहचाना जाता है, संतरा नगरी हो, मेट्रो सिटी हो, साथ ही साथ यहाँ की एक पहचान और भी है, red light area Ganga Jamuna, ये भी यहाँ की एक पहचान है, ऐसा कह सकते हैं। और वो जो है पिछले एक माह से यहाँ पर जो है गंगा जमुना पर पुलिस द्वारा जो है प्रतिबंध लगाया गया है, सील किया गया है, जिसके बाद यहाँ की वारांगनाओं की समस्या उनकी जुबानी सुनते हैं हम, उन्हीं की जुबानी। चलिए आइए मेरे साथ। गंगा जमुना पिछले एक महीने से बंद है। हम गंगा जमुना की यहाँ की वारांगना है, उनसे जानेंगे कि क्या उनका कहना है जिस तरह से प्रशासन ने उन्हें बिना इत्तला किए जो है गंगा जमुना को सील किया है।
मैं तो ये बोलना चाहती हूँ, वैसे तो हमारी गंगा जमुना खुलना चाहिए। बहुत माँ बेटियों के धंधे मारे जा रहे और हम लोगों के भी धंधे मारे जा रहे। कुछ हमें यानी कुछ दिख ही नहीं रहा, हम क्या करें क्या नहीं करें। और मेरी तो पहली बात तो कमर में मोचार है लगे, तो मैं सबके सामने भी दिखा सकती हूँ कि मेरा ऑपरेशन कितना बड़ा है। मेरे को यहाँ से 1500 रुपये मिल गए बाई चांस, वो दवाई के लिए होते हैं मेरे। अगर कि मैं आपको विश्वास भी नहीं आता तो मैं मेरा ऑपरेशन में दिखा सकती हूँ कि कितना बड़ा। और मैं ना ये चाहती हूँ कि जमुना खुलना चाहिए और मेरी माँ बहन के लिए बहुत दिक्कत पड़ रही है, उनके बच्चों की इनकी भी पढ़ाई मारी जा रही। ऐसा नहीं जगह जगह पुलिस लगा दिया गया, जगह जगह कैमरे लगा दिया गया।
मिली आज एक महीना हो चुका है, हम लोग बहुत परेशान हैं। 3-3 4-4 दिन का खाना हम लोग खा रहे हैं, हमारे बच्चे बीमार हो रहे हैं। हम छोटे छोटे बच्चों को कहाँ से उनका पेट भरेंगे, कहाँ से अपना पेट भरेंगे। और वो मोहल्ले वालों ने इल्ज़ाम लगाया था यहाँ पर तलघर है, छोटी लड़कियाँ है, तो सीपी साहब को भी समझना चाहिए था ना, सीपी साहब को भी समझना चाहिए था ना। पहले यहाँ पर इंक्वायरी करना चाहिए था ना, वाकई में यहाँ पर तलघर है या नहीं है, तभी वो हमारे पेट पे लात मारना चाहिए था ना। कुछ सोचा नहीं समझा नहीं, एकदम से हमारा एरिया बंद कर दिया और हमको यहाँ पर भूखे मरने के लिए छोड़ दिए।
हम लोग तो सरिया में बैठे हैं ना अपनी बस्ती में, हम तो सरिया में अपना जिस्म बेच रहे हैं ना। हम लोगों की तरह बाहरों की तरह तो नहीं है ना कि वो अपने घरों में जा जा के कर रहे हैं वो लोग। हम तो सरिया में बैठे हैं ना, और हमको तो कोई चीज की सुविधा ही नहीं है यहाँ पे, चाहे मरो चाहे कुटो या कुछ भी करो। तो फिर इससे अच्छा हमको जहर दे दो सब। आज हम लोगों ने 10-10 रुपए में गिराक बिठाई, 10-10 रुपए में कमा के हम लोगों ने इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें खरीदी है। हमको कोई फ्री में तो नहीं दिया सरकार ने, हमसे तो पैसा लिया है ना, जब भी तो हमको दिया है ना।
एक महीना हो गए हम सब माँ बहना भूखे प्यासे मरे। वो बोलता धंधा हो रहा है, यहाँ कहाँ के धंधा हो। 24 घंटा तो पुलिस वाला लगे हमारा पीछे सब लगा लगा दिया है, तो हमारा पास कहाँ से गिराई आ गया तो हम लोग धंधा करेंगे।
एक महीना हो गया है हम लोगों को भूखे प्यासे रहते रहते। सर ने बोला था कि 9 तारीख के बाद जमुना खोली जाएगी आप लोगों की। बैरिकेड हटाने से क्या होता है? बैरिकेड हटने से क्या, पुलिस तो लगी रहती है, कोई नहीं आता।
ट्यूशन से निकाल दिया गया, बच्चों को फीस भरने को स्कूल को नहीं है, स्कूल ट्यूशन की फीस भरने को पैसा नहीं है। वही हाथ जोड़े की विनती है हमारी कि हमारे यहाँ से डग्गे हटाए जाए, हमारी रोजी रोजगार खोली जाए। हमको जीना भी आई है और मरना भी है। आप कितना कुछ भी करो, हम लोग यहाँ से कभी कहीं नहीं जाएंगे।
मैं एक किडनी की हूँ और मुझे खर्चे के लिए पैसे लगते हैं। मैं ये धंधा नहीं करूँगी तो मुझे दवाई कैसे मिलेंगी? एक महीने से मुझे पेट में दर्द होता है, किडनी पे असर होता है मेरी पे, लेकिन मैं पैसे रहेंगा तो दवाई लाऊंगी ना। 100-200 रुपए भी नहीं कमाने देते ये पुलिस वाले, डिग्गा लगा के रखते, हर जगह कमांडो लगा के रखते। कौन देखेगा ये, कौन आएगा कस्टमर? हमारे पास खेती नहीं है, बाड़ी नहीं है, मैं हूँ यहाँ पे तब तक मेरा चल रहा है। मैं मरने के बाद में कौन खिलाएगा उनको? मैं हूँ तब तक कुछ बना दूं बच्चों को, वो भी नहीं करने देते पुलिस वाले। जाओ अंदर हो जाओ, जाओ अंदर हो, कौन आएगा अंदर? ये लोग तो डरा डरा के मार रहे हैं हम लोगों को। और ये व्यवस्था बोली गई अभी तक तो एक महीना हो गया, अभी तक नहीं खुला है।
तो हमने जानी वारांगनाओं की समस्या, उन्हीं की जुबानी किस तरह से समस्याओं का सामना ये वारांगना पिछले एक महीने से कर रही है। जिस तरह से सील लगाया गया है, प्रतिबंध लगाए गए हैं, उसके बाद से जो जिंदगी ये जी रहे हैं, उसके बाद इनका कहना है कि हमें किसी भी तरह का पुनर्वसन नहीं चाहिए, किसी भी तरह की मदद नहीं चाहिए, सिर्फ जो गंगा जमुना इनका परिसर है वो खोल दिया जाए। यही मांग जो है हर एक वारांगना यहाँ की कर रही है। देखना होगा कि अब इन वारांगनाओं की समस्याओं का हल कब तक निकलता है।
सरकार चाहती है वहां की महिलाओं का पुनर्वसन हो, लेकिन क्या वो चाहती है? आइए जानते हैं उनकी जुबानी।
प्रशासन अगर पुनर्वसन करती है तो उसको विरोध रहेगा?
नहीं, जमुना खोलो, हम अपना पेट हम खुद ही भर लेंगे कमा के।
पुनर्वसन की कोई जरूरत नहीं, हमें तो जमुना खोलना चाहिए।
गंगा जमुना जो है 11 तारीख से 11 अगस्त से बंद किया गया है, जिसके बाद यहाँ की जो महिलाएं, वारांगना महिलाएं, उनकी दिक्कतें क्या है सुनते हैं उनकी जुबानी। क्या बताओगे, एक महीना हो चुका है, एक महीने के ऊपर हो चुका है, आपका जो गंगा जमुना जो है बंद किया गया है, क्या बताओगे?
बस यही है, हमारी गंगा जमुना खोल दे, हमारे छोटे छोटे बच्चे कहाँ जाएंगे, क्या खाएंगे।
ये तो बात हो गई, लेकिन आपका जो ये गंगा जमुना जब सील किया जा रहा था उसके पहले आपको बताया गया था कि गंगा जमुना जो है उस पर प्रतिबंध लगाया जा रहा है?
नहीं बताया था, नहीं बताया था, पहले से बैरिकेड लगा के उन्होंने बंद कर दिया था।
जब ये गंगा जमुना बंद हुआ था तब ऐसा बताया गया था कि आपका पुनर्वसन किया जाएगा?
नहीं नहीं, कुछ नहीं बताया, कुछ नहीं बताया। मैं मुझे गंगा जमुना खोल दे, हमारे छोटे छोटे बच्चे कहाँ जाएंगे, कहाँ क्या खाएंगे, क्या पियेंगे। अब हमारी ज़िंदगी बर्बाद हो गई, कौन हमसे शादी करेगा, कौन क्या करेगा।
हमारी लाइफ अभी खराब हो गई, अब जो हमारा चल रहा हमको चलने दो, और जो हमारी बेटियां रहेंगी या हमारे बच्चे रहेंगे उन्हें हम पढ़ा लिखा के अपने पैर पे खड़े करेंगे।
पुनर्वसन चाहिए या गंगा जमुना खोलना चाहिए?
नहीं, हमें पुनर्वसन की कोई ज़रूरत नहीं, हमें तो जमुना खोलना चाहिए।
मैं ये बोलना चाह रही हूँ कि पुलिस खड़ी है, उनको हटाया जाए, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है हम लोगों को।
गंगा जमुना खोलना चाहिए ऐसी मांग है, पुनर्वसन चाहिए, पुनर्वसन होना चाहिए ऐसा लगता है?
हाँ हाँ, नहीं बिल्कुल नहीं, नहीं हम लोगों को कौन रखेगा आप बताओ?
क्यों नहीं लगता? प्रशासन अगर पुनर्वसन करती है तो उसको विरोध रहेगा?
नहीं, जमुना खोलो, हम अपना पेट हम खुद ही भर लेंगे कमा के।
मैडम इतने सालों से यहाँ रह रहे, कहाँ जाएंगे वो लोग? पुनः शादी करके छोड़ देंगे तो लड़कियों को यहाँ कितनी सालों से रह रहे बता, अपने खुद के मकान है और ऐसे सीले लगा रहे बता, कोई ऐसा कोई मर्डर किया है क्या यहाँ?
11 तारीख हो गई हमारी जमुना जब से खुली नहीं है। हमको पुलिस से कोई आपत्ति नहीं, बस हमको यही हाथ जोड़ के बोल रहे हैं कि हमारी गंगा जमुना खोल दो और हमको कुछ नहीं चाहिए।
ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे बच्चे, कहाँ जाएंगे पढ़ाई करने के लिए?
कितने बच्चे?
एक
कौन से क्लास में?
अभी सब 5वीं क्लास में है लड़का मेरा, कहाँ जाएंगे वो उनको लेके? कोई है क्या वो शादी करने वाला हमसे?
छोटी बहन है, उसको पढ़ाना लिखाना है, कैसे करेंगे? उसकी कैसे फीस वीस भरना, ये सब कुछ करना कैसे होगा? तब ये सभी बंद रहेगा तो।
क्या बताओगे कि पुनर्वसन का भी आपको वादा किया गया था, एक महीना होते हुए कुछ जो है कदम उठाए गए हैं आपके पुनर्वसन के लिए? आपको कुछ बताया गया है कि आपको कुछ व्यवसाय दिया जाएगा या कुछ किया जाएगा, ऐसा कुछ अभी तक आपको बताया गया है?
नहीं, कुछ नहीं बताएगा अभी, बस पुलिस वाले खड़े रहते हैं, गिराक नहीं आता। हमारे छोटे छोटे बहन भाई ये कहाँ जाएंगे? माँ बीमार रहती है और हमसे कौन शादी करेंगे? आज बोलते कि काम दिला देंगे, क्या काम दिलाएंगे हमको? और कोई काम नहीं करना, हमको यही काम करना है और यहीं रहना है, यहाँ के सिवा हमको कहीं नहीं जाना है। हमारी ये विनती है कि ये डग्गा हटाया जाए, पुलिस हटाया जाए यहाँ से, बस हमारी चटनी रोटी हम चला रहे, कैसे भी चलना चाहिए।
तो हमने यहाँ की महिलाओं का दर्द जो है उन्हीं की जुबानी जाना है। यहाँ पे कुछ लड़कियाँ भी है जो ऐसे पड़ाव पर है उम्र की, जो 21-22 की जो रहती है, जहाँ आम लड़कियों की शादी की जाती है। इन्हीं का भी वही कहना है, अगर हमारी अगर शादी करवाते हैं तो कौन हमें अपनाएगा और कौन हमारे साथ शादी करेगा, कौन हमारे परिवार को अपनाएगा, कौन हमें नाम देगा। यह भी सवाल यहाँ पे अभी बड़ी मात्रा में खड़े हो रहे हैं। यहाँ की जो महिला है उन्हें बच्चे हैं, बच्चों का पालन पोषण करना भी उन्हें अभी भारी जिम्मेदारी लग रही है, क्योंकि यहाँ पर उनका व्यवसाय नहीं होने से उनके पास पैसे नहीं है, कहीं बीमारी है तो कहीं बच्चों की पढ़ाई है। सारे सवाल जो है यहाँ पर खड़े हैं और महिलाएं जो है बस यही मांग कर रही है प्रशासन से कि हमारी गंगा जमुना बस्ती जो है वो खोली जाए।
शहर के कई गांव में अचानक कई बार बाढ़ आ जाती है तो कई बार भूकंप आ जाता है। उसी प्रकार 11 अगस्त को पुलिस ने गंगा जमुना की बस्ती को बंद कर दिया और इसी तरह उन सब पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा। आइए जानते हैं पुलिस वालों का क्या मकसद था इस गंगा जमुना की बस्ती को बंद कराने के पीछे।
nagpur शहर का गंगा जमुना जो कि रेड लाइट एरिया है, पिछले एक महीने से ऊपर होते चला आ रहा है, जहां पुलिस प्रशासन ने प्रतिबंध लगाकर सील कर दिया है। इसी के बारे में हमने वहां की वारांगनाओं की जुबानी सुनी है, जिसके बाद हम परिमंडल क्रमांक 3 के जो डीसीपी है लोहित मतानी जी, उनसे जानेंगे कि ये अचानक से जो गंगा जमुना का परिसर है वो सील क्यों किया गया, इसके पीछे का मुख्य कारण क्या है।
देखिए, हल निकालने की तो उसमें पुलिस डिपार्टमेंट का कोई ये नहीं है, रोल नहीं है। पुलिस डिपार्टमेंट का सिंपल सा एक रोल है कि हमारे एरिया में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जो अगेंस्ट the law है, जो कि इलीगल है, उसको हम लोग इम्प्लीमेंट करने के लिए प्रतिबद्ध है। वहाँ पर ब्रॉथल हाउसेस चलाए जाते हैं, वहाँ पर जो लेडीज़ हैं वो खुद प्रोस्टिट्यूशन ना करते हुए बाहर से लेडीज़ को बुला के प्रोस्टिट्यूशन करवाती हैं, उनके प्रोस्टिट्यूशन में से वो शेयर लेती हैं, मतलब बेसिकली अपना रूम वो डेली बेसिस पे देती हैं। तो बेसिकली एक तरीके से कहा जाए तो वो एक दलाल का काम कर रही हैं, एक ब्रॉथल हाउस चला रही हैं, जो कि कम्प्लीटली इलीगल है, उसको कोई भी सपोर्ट नहीं करेगा। इसलिए हमने उसको अवॉइड करने के लिए, उसको रोकने के लिए वहाँ पर पुलिस प्रेजेंस बढ़ाया है। लेकिन जहाँ तक बात आती है रिहेबिलिटेशन की, तो खुद की, जैसे मैंने बताया, खुद की इच्छा शक्ति अगर उनके अंदर होगी तो वो खुद आवेदन देंगे और आवेदन देने के बाद वो एकदम हम उनका स्वागत करेंगे और उनको बदलाव करने के लिए मैं बता रहा हूँ कि जितनी वारंगनाएँ वहाँ पर हैं उससे ज़्यादा लोग उनको बदलने के लिए तत्पर बैठे हैं nagpur शहर में, उससे ज़्यादा एनजीओ तत्पर बैठी हैं, उससे ज़्यादा डिपार्टमेंट तत्पर बैठे हैं। अगर वहाँ पर 100 महिलाएं हैं तो 100 से ज़्यादा लोग ऐसे हैं, अगर एक महिला को भी एक एक जना लेकर रिहेबिलिटेट कर सकता है, इतने लोग उनको रिहेबिलिटेट करने के लिए तत्पर बैठे हैं।
ये तो बात हुई आपकी ओर से, पर जब हमने उनसे बात की तो उनका कहना था कि कौन हमें अपनाएगा, सभी का एक ही सुर था कि कौन हमें अपनाएगा, क्योंकि अगर हम कुछ करना भी चाहते हैं तो समाज हमें एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो इसके लिए आपकी ओर से कुछ एनजीओज़ है, सामाजिक संस्था है, इनकी ओर से कुछ पहल की जाएगी, वहाँ पे काउंसलिंग हो, इस तरह का कुछ चलाया जाएगा कार्यक्रम?
देखिए, काउंसलिंग का कार्यक्रम हमने पहले भी चलाया है, हमने मीटिंग भी ली है। अल्टीमेटली मीटिंग्स, काउंसलिंग सब करने के बाद हमने बोला कि अब आप लोगों को हमने समझाया है, अब जिसको भी आवेदन देना है आप आगे आइए और आवेदन दीजिए और उसके बाद हम लोग कार्य करेंगे। रही बात दूसरी, जब उन्होंने बोला कि समाज उनको एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि समाज में किसको क्या मालूम है। अगर वो कोई होटल चालू करते हैं तो उनके चेहरे पे थोड़ा ना लिखा है कि वो वारंगना है या वारंगना का काम करती थी पहले, या किसी स्किल डेवलपमेंट लेकर अगर वो किसी कंपनी में काम करती हैं, किसी कार्यालय में काम करती हैं, तो उनके चेहरे पे थोड़ा ना लिखा है। तो ये दलील मुझे नहीं लगता किसी किसी मतलब की है कि भाई हमको समाज एक्सेप्ट नहीं करेगा। समाज को कहाँ पता है कि आप कौन है और कहाँ से आए हैं, और अगर पता भी है तो भी वो आपके स्किल्स को देखेगा, आपकी मेहनत को देखेगा, वो ये नहीं देखेगा कि आप किस बैकग्राउंड से आए हैं। ऐसे तो सब लोग बहुत अलग अलग बैकग्राउंड से आते हैं, और अगर वो यह बोल रही हैं कि समाज हमको एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो उन वारंगनाओं को एक्सेप्ट कैसे किया गया जिन्होंने संकल्प प्रोजेक्ट जैसे प्रोजेक्ट में अपने आवेदन दिए और नई नौकरियां ली और दूसरी जगह वो काम कर रहे हैं, तो उनको समाज ने कैसे एक्सेप्ट किया है? जिन्होंने दूसरे परिवार में शादियां की हैं उनको समाज ने कैसे एक्सेप्ट किया है? तो उनको किया है तो इनको भी एक्सेप्ट करेगा।
बिल्कुल, एक क्या अपील करना चाहोगे वहाँ की वारंगनाओं से?
नहीं, वहाँ की वारंगनाओं से मैं यही अपील करना चाहूँगा कि हम लोग कठोर तरीके से भी वहाँ पर एक्शन ले सकते हैं, लेकिन हम ये चाहते हैं कि हम अपने एक्शन में एक मानव दृष्टि रखें। इसलिए हम लोगों ने सभी डिपार्टमेंट को साथ लाकर आपको रिहेबिलिटेट करने का भी प्रयत्न किया है। आपसे यह अनुरोध करेंगे कि आप लोग दूसरा रोज़गार चुनें, दूसरी तरीके से पैसे कमाने की कोशिश करें। अपना जो घर है वो प्रोस्टिट्यूशन के लिए रेंट पर देने की बजाय कोई वहाँ पर गोडाउन चालू करें, कोई इंस्टीट्यूशन चालू करें, और आपके जो आने वाली पीढ़ी है उसको इस चीज़ से बाहर निकालें। लेकिन साथ में मैं ये भी कहना चाहूँगा कि हम लोग कानून व्यवस्था को इम्प्लीमेंट करने के लिए, लागू करने के लिए प्रतिबद्ध हैं, और किसी भी कीमत में हम लोग अपने एरिया में ये जानकारी होते हुए कि कोई इलीगल काम हो रहा है, हम लोग इलीगल काम होने नहीं दे सकते।
एक तरफ गंगा जमुना में रहने वाली महिलाओं ने अपना दर्द, अपनी पीड़ा हम सबके सामने INBCN के थ्रू रखा और दूसरी तरफ पुलिस प्रशासन ने अपना मत रखा कि गंगा जमुना बस्ती को क्यों बंद कराया गया। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि गंगा जमुना फिर से गुलजार होगा या इतिहास के पन्नों में कहीं दब कर रह जाएगा। मेहमान यहां से तो विदा, आप देखते रहिए INBCN news, क्योंकि सच दिखाए बिना छुपाए।